Hello good morning and welcome back friends, आप देख रहे हैं Pacer Education YouTube channel. देखिए आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे 26-27 सितंबर से रिलेटेड जितने भी इंपॉर्टेंट करंट अफेयर बनती हैं सारी इस वीडियो में कंप्लीट करेंगे। साथ ही काफ़ी सारे एक्स्ट्रा फैक्ट भी यहाँ पर डिस्कस करेंगे। सो पूरे लेसन को ध्यान से और लास्ट तक आप जरूर देखिएगा। इसकी पीडीएफ आप डाउनलोड कर सकते हैं नीचे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में से। देखिए कल यहाँ पे हमारे राजस्थान में नेट बंद था, इस वजह से जो है वीडियो नहीं आ पाई थी। अब यहाँ पर डिस्कस कर लेते हैं सबसे पहले जो लास्ट वीडियो की क्विज थी आपके लिए। क्वेश्चन था कि बीते दिनों भारत थाईलैंड के बीच में एक समन्वित गश्ती अभ्यास या इंडो थाई कॉपरेट का जो इकतीसवां संस्करण था उसका आयोजन किया गया था। ये कहाँ किया गया था ये आपसे पूछा जा रहा था। तो आपका करेक्ट आंसर यहाँ पर अंडमान सागर था, बी वाला ऑप्शन, ठीक है। उसके बाद में अब बात करते हैं जो करंट अफेयर है आज की। देखिए पहला अपडेट आपके सामने है, हाल ही में किसने उड़ान क्षमता योग्य एक इलेक्ट्रॉनिक माइक्रोचिप या माइक्रोफ्लियर का निर्माण किया है जो अब तक की सबसे छोटी मानव निर्मित उड़ान संरचना है? तो करेक्ट आंसर होगा नॉर्थ वेस्टर्न यूनिवर्सिटी यूएस के द्वारा। अब तक की सबसे छोटी मानव निर्मित उड़ान संरचना है ये, और इससे छोटा अब तक कोई ऐसा जो मतलब कि डिवाइस जो नहीं बनाया गया है मानव के द्वारा जो उड़ान भर सके। ये सबसे छोटी डिवाइस अब तक की जो उड़ान भरने योग्य है। इस तरीके से इसको डिजाइन किया गया है। और इसके आकार की मैं साइज़ की बात करता हूँ तो मात्र एक रेत का जो दाना होता है, एक रेत का कण, ठीक है, एक कण के आकार का ये डिवाइस है जो कि उड़ान भरने में सक्षम है। इसमें कोई मोटर या इंजन नहीं लगा हुआ है, ये हवा के वेग से उड़ता है, हवा के माध्यम से ही उड़ता है हेलीकॉप्टर की तरह, ठीक है। तो इस तरीके से ये मानव के द्वारा बनाया गया अब तक का सबसे छोटा एक डिवाइस है जो उड़ने में सक्षम है। इतना आपको ध्यान में रखना है। और किसने डिजाइन किया है? जो नॉर्थ वेस्टर्न यूनिवर्सिटी यूएस है इसके द्वारा। बाकी यहाँ पर देखिए अगला अपडेट देख लेते हैं अपना। लिबरल पार्टी ने पार्टी के नेता जस्टिन ट्रूडो का हाल ही में कौन सी बार कनाडा के प्रधानमंत्री चुने गए हैं? तो हाल ही इन्होंने तीसरी बार कनाडा के प्रधानमंत्री के रूप में शपथ ली है। इतना आपको ध्यान में रखना है, ठीक है। जस्टिन ट्रूडो की बात हो रही है यहाँ पर। नेक्स्ट यहाँ पर देखिएगा, निम्न में से किस एजेंसी ने हाल ही में फीड टू फेल रिपोर्ट जारी की है? फीड टू फेल रिपोर्ट जो है ये यूनिसेफ के द्वारा जारी की गई है रिसेंटली। यहाँ पर इस रिपोर्ट में देखिएगा टोटल यहाँ पर इक्यानवे देशों का विश्लेषण किया गया है। इक्यानवे देशों को इस रिपोर्ट में शामिल किया गया है जो फीड टू फेल रिपोर्ट है इसमें, जिसमें पाया गया है कि छः से और तेईस महीने की आयु के जो आधे बच्चे हैं इनको एक दिन में न्यूनतम अनुशंसित जो अनुशंसित मात्रा है भोजन की वो मिल पा रही है केवल।
यहाँ पर आधे बच्चों को जो है केवल ये जो न्यूनतम अनुशंसित मात्रा है वो मिल पा रही है, बाकी को नहीं मिल रही है। साथ ही यहाँ पर यह भी बताया गया कि दो साल से कम उम्र के जो बच्चे हैं उनको वह पोष जो पोषक तत्व या फिर भोजन नहीं मिल पा रहा है जिन्हें जिनकी जिनकी उनको आवश्यकता है या जिनकी वजह से उनकी ग्रोथ होती है वो उस उनको नहीं मिल पा रहा है। तो ये ये चीज़ें इसमें रिपोर्ट में बताई गई है। बस इतना से यहाँ पर इम्पोर्टेंट हमारे लिए कि यह यूनिसेफ के द्वारा इस रिपोर्ट को जारी किया गया है। नेक्स्ट यहाँ पर देखिएगा, आईपीएल में कौन सा खिलाड़ी किसी एक टीम के खिलाफ एक हज़ार रन बनाने वाला पहला बल्लेबाज बन गया है? करेक्ट आंसर होगा रोहित शर्मा। आईपीएल में किसी एक टीम के खिलाफ एक हज़ार रन पूरे करने वाले पहले बाल पहले बल्लेबाज बन गए हैं रोहित शर्मा। ठीक है, नेक्स्ट यहाँ पर देखिएगा, क्यूएस ग्रेजुएट एम्प्लॉयबिलिटी रैंकिंग 2022 से संबंधित निम्न कथनों पर विचार कीजिए। यहाँ पर रैंकिंग जो जिसका नाम है क्यूएस ग्रेजुएट एम्प्लॉयबिलिटी रैंकिंग 2022। पहला ऑप्शन देखिएगा मैसाचुसेट्स इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी, जिसको शॉर्ट में आप कह सकते हो ए एम आई टी, इसने इस रैंकिंग में टॉप स्थान हासिल किया है, या फर्स्ट रैंक इसमें हासिल की है, बिल्कुल सही है। इंडियन इंस्टीट्यूट रैंकिंग में जो है आईआईटी बॉम्बे पहले स्थान पर आया। इसमें सेपरेटली इंडियन इंस्टीट्यूट की रैंकिंग की अगर बात करते हैं तो टोटल बारह भारतीय यूनिवर्सिटीज़ को जो है इस 550 संस्थानों की लिस्ट में शामिल किया गया है और पहले स्थान पर कौन है? आईआईटी बॉम्बे इसमें शामिल है। तो ये भी आप ध्यान रखिएगा। तीनों ऑप्शन आपके सही हैं तो करेक्ट आंसर होगा उपरोक्त सभी सही है। टोटल 550 जो संस्थानों की ये रैंकिंग थी इसके अंदर भारतीय संस्थान कितने शामिल है? 12 भारतीय यूनिवर्सिटीज में शामिल किए गए हैं। ठीक है, नेक्स्ट, आईएयू ने चंद्रमा के दक्षिणी ध्रुव पर हैंसन क्रेटर का नाम मैथ्यू हैंसन के नाम पर रखा है, जो कि थे तो ये एक आर्कटिक अन्वेषक थे, ध्यान रखिएगा। और इन्हीं के नाम पर हाल ही में जो आईएयू है इन्होंने चंद्रमा का जो दक्षिणी ध्रुव पर एक हैंसन क्रेटर नामक एक मतलब एक क्रेटर का नाम क्या रखा गया है, हैंसन क्रेटर रखा गया है, जो कि मैथ्यू हैंसन नामक एक आर्कटिक जो अन्वेषक थे उनके नाम पर रखा है। ठीक है, नेक्स्ट यहाँ पर देखिएगा, सितंबर 2021 में कोयला और खान पर संयुक्त कार्य समूह की पहली बैठक किसके बीच में संपन्न हुई है? तो ये भारत और ऑस्ट्रेलिया के बीच में संपन्न हुई है। ध्यान रखिएगा, कोयला और खान पर संयुक्त कार्य समूह की जो पहली बैठक है वो भारत ऑस्ट्रेलिया के बीच में हुई है। ठीक है, नेक्स्ट, किस केंद्रीय मंत्रालय ने वर्ष 2019-20 के लिए राष्ट्रीय सेवा योजना पुरस्कार प्रदान किए हैं? तो जो युवा मामले और खेल मंत्रालय है इसके द्वारा ये राष्ट्रीय सेवा योजना पुरस्कार दिए गए हैं, ये आप ध्यान रखिएगा।
नेक्स्ट यहाँ पर देखिएगा, भारत ने किस देश की Airbus defence and space company के साथ छप्पन सी नाइन सॉरी छप्पन C two nine five M W परिवहन विमान के अधिग्रहण के लिए एक अनुबंध पर हस्ताक्षर किए हैं? तो ये किए गए हैं स्पेन के साथ। देखिए थोड़ा सा ध्यान से देखिएगा, इंपॉर्टेंट है ये अपडेट। यहाँ पर जो भारतीय वायुसेना है इसके पर इसके लिए जो है हाल ही सरकार ने एक बड़ा कदम उठाया है और रक्षा मंत्रालय ने इसके लिए टोटल छप्पन C two nine five M W विमान के अधिग्रहण के लिए ये जो Airbus defence and space जो जो कंपनी है स्पेन की, उसके साथ ये अनुबंध पर हस्ताक्षर किए हैं। यहाँ पर इसके तहत क्या होगा कि 16 विमानों को जो है 48 महीने के भीतर स्पेन से उड़ान भरने की स्थिति में भारत को दिया सौंपे जाएंगे। बाकी जो शेष 40 विमान है उनका निर्माण भारत में ही जो टाटा कंसोर्टियम है इसके द्वारा अनुबंध पर हस्ताक्षर करने के 10 वर्षों के भीतर किया जाएगा। तो यहाँ पर ध्यान रखिएगा, 16 विमान तो स्पेन से कंप्लीट बनी बनाए मिलेंगे हमें, बाकी के शेष 40 विमान जो है यहाँ पर बनाए जाएंगे भारत के अंदर, ठीक है। और ये जो यहाँ पर मैं बता रहा हूँ C two nine five M W जो विमान है, ये जो भारतीय सेना के जो मतलब कि वायुसेना के जो पुराने विमान हैं एवरो ट्रांसपोर्ट, ठीक है, एयरक्राफ्ट, उनका स्थान इनको दिया जाएगा, ये भी आप ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट यहाँ पर देखिएगा, जानवरों और पक्षियों को अवैध शिकार से बचाने के लिए किस राज्य ने एयरगन सरेंडर अभियान शुरू किया है? तो करेक्ट आंसर होगा अरुणाचल प्रदेश सरकार ने। देखिए हाल ही में अरुणाचल प्रदेश ने जो है ये एयरगन सरेंडर अभियान शुरू किया है। इसका उद्देश्य क्या है? जो जानवर और पक्षी हैं उनका अवैध शिकार रोकने के लिए इस अभियान को शुरू किया गया है। यहाँ देखिएगा जो एयरगन होती है उसका कोई लाइसेंस तो लगता नहीं है खरीदने के लिए, इसलिए कोई भी जो शिकारी होते हैं उनको परचेज करके ज़्यादा काफ़ी ज़्यादा जो है आजकल शिकार बढ़ रहा है, उनकी वजह से पक्षी वगैरह हैं उनको एयरगन के ज़रिए जो है शिकार किया जाता है उनका। और इस वजह से यहाँ पर इस एयरगन को यहाँ पर इस पर रोक लगाने के लिए इस एयरगन सरेंडर अभियान को शुरू किया गया है। किसके द्वारा? अरुणाचल प्रदेश सरकार के द्वारा, ठीक है। नेक्स्ट यहाँ पे सोलर डीसी कुकिंग टेक्नोलॉजी किस संस्थान ने विकसित की है? तो ये विकसित की है C S I R C M E R I के द्वारा इसको विकसित किया है। सोलर डीसी कुकिंग टेक्नोलॉजी की यहाँ पे बात हो रही है, इतना साफ ध्यान रखिएगा।
नेक्स्ट यहाँ पर अब बात करते हैं जो आज की क्विज है, इसका आंसर आपको नीचे कमेंट बॉक्स में लिखना है। देखिए क्वेश्चन है कि केंद्र सरकार ने जो एलआईसी के चेयरमैन की सेवानिवृत्ति आयु सीमा है वो बढ़ाकर कितनी कर दी है, यानी कि जो सेवानिवृत्ति की सीमा है उसको बढ़ाकर कितना कर दिया है, ये आपको बताना है। यहाँ पर जो भी करेक्ट आंसर है नीचे कमेंट बॉक्स में लिखना है। सो गाइस ये थी आज की करंट अफेयर। होप आपको वीडियो पसंद आई है तो लाइक शेयर कर दीजिएगा। आज की इस वीडियो में इतना ही है, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। धन्यवाद।